आज हम लोग एक नए टॉपिक पर बात करने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है screw driver. Screw screw driver के बारे में हम लोग देखेंगे। आपके अपने YouTube channel RR classes में आप सभी का स्वागत है। स्क्रू ड्राइवर टॉपिक से हम लोग पूरा कवर करेंगे कि स्क्रू ड्राइवर हमारा किस काम में प्रयोग में लाया जाता है, स्क्रू ड्राइवर्स के टाइप्स देखेंगे, सारा कुछ हम लोग जो है स्क्रू ड्राइवर के बारे में देखने वाले हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। ये हम बात करते हैं स्क्रू ड्राइवर्स की। अगर बात करें तो स्क्रू ड्राइवर्स विभिन्न आकारों, प्रकारों और साइजों में पाए जाते हैं। जो हमारे स्क्रू ड्राइवर होते हैं, यह क्या होता है कि आकारों, प्रकारों और साइजों में पाए जाते हैं। जो स्क्रू ड्राइवर होते हैं, यह क्या होता है कि हमारे जो विभिन्न साइज में, आपको चित्र के माध्यम से मैं दिखाना चाहता हूँ। ये हमारा जो स्क्रू ड्राइवर है, ये हमारा क्या है कि स्क्रू ड्राइवर है, यह स्क्रू ड्राइवर है। इसमें क्या कहते हैं, ये जो हमारी ये स्क्रू ड्राइवर की, ये हमारा स्क्रू ड्राइवर, यह क्या होता है कि हमारे जो है विभिन्न आकार और प्रकारों और साइजों में जो है पाए जाते हैं। स्टैंडर्ड्स या सामान्य स्क्रू ड्राइवर का उपयोग सॉलिड हेड स्क्रू में किया जाता है। यह जो स्टैंडर्ड सामान्य स्क्रू होते हैं हमारे, यह क्या होता है कि जो स्टैंडर्ड साइज के जो हमारे स्क्रू ड्राइवर होते हैं, यह क्या किया जाता है, यह जो है उपयोग किया जाता है हेड स्क्रू को पर किया जाता है। यह क्या किया जाता है, इसका जो है हेड स्क्रू पर किया जाता है। इसके तीन पार्ट्स होते हैं, जो स्क्रू ड्राइवर्स होते हैं इसके तीन पार्ट्स होते हैं। पहला पार्ट्स है ब्लेड, सैंक और हैंडल। ब्लेड, सैंक और हैंडल, ये जो है स्क्रू ड्राइवर के तीन पार्ट्स के माध्यम होते हैं। आइए हम लोग चित्र के माध्यम से देखते हैं कि ये हमारे स्क्रू ड्राइवर्स के पार्ट्स क्या हैं। पार्ट्स के बाद में देखते हैं। ये हमारा क्या है, हैंडल है, इंसुलेटेड हैंडल ये हमारा, ये है हैंडल शेप्ड फॉर ग्रिप। ये हैंडल की पकड़ को जो ग्रिप बनी रहती है, ये हमारी क्या है, ये हमारी ये यहाँ से यहाँ तक क्या है, ये हमारी सैंक है, ये हमारी क्या है, सैंक, ये हमारी क्या है, सैंक। और ये हमारा कौन सा भाग है, ब्लेड, कौन सा भाग है, ब्लेड। स्क्रू ड्राइवर के क्या है, ब्लेड है। आगे बात करते हैं, जो स्क्रू ड्राइवर्स होते हैं इसके तीन पार्ट्स होते हैं, ब्लेड होता है, ब्लेड, सैंक और हैंडल होते हैं। जब इसके प्रयोग में लाया जाता है तो हैंडल को दाएं हाथ से पकड़कर और बाएं, जब हम इसका हैंडल का जो स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग करते हैं तो हम इसको अपने क्या करते हैं कि दाहिने हाथ में जो है पकड़ते हैं, दाहिने हाथ में जो है पकड़ते हैं और क्या करते हैं, बाएं हाथ से से इसके टिप को स्क्रू के स्लॉट पर गाइड कर सकते हैं। जो स्क्रू का स्लॉट होता है, ये मान लीजिए हमारा एक स्क्रू है, इसमें स्क्रू का जो इस प्रकार से स्लॉट कटा होता है, ये जो ब्लेड वाला स्थान होता है, इसको हम लोग जो है इस पे फिट करते हैं। यद्यपि अधिकतर सक शैंक गोल आकार होती है, इसकी क्या होती है कि जो शैंक होती है क्या सक क्या होती है, गोल होती है, परंतु हैवी ड्यूटी स्क्रू ड्राइवर की शैंक प्रायः चौकोर होती है। जो शैंक शैंक ये यहाँ शैंक होगा, जो क्या कहते हैं हैवी ड्राइवर के जो स्क्रू होते हैं, जो वजन को स्क्रू होते हैं, हैवी होते हैं, उनकी शैंक क्या होती है कि प्रायः चौकोर होती है, जिससे इसे जब अधिक टार्क की आवश्यकता होती है, जब अधिक बल की आवश्यकता होती है, तब इस पर रेंच का प्रयोग किया जाता है। जब हमें क्या कहते हैं कि इससे अधिक बल की आवश्यकता होती है तो हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, रेंच का प्रयोग करते हैं। ये ड्राइंग के माध्यम से आप देख सकते हैं इस प्रकार का जो है हमारा होता है। ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर की बात करते हैं तो ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर होता है। ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर का, का डिजाइन ऐसा बनाया जाता है कि इसे तंग स्थान तक पर प्रयोग में लाया जा सक सके। जो तंग स्थान होता है जहाँ की हमारा नॉर्मल तरीके से क्या होता है कि हमारा स्क्रू ड्राइवर नहीं पहुँचता है, उस पर उस पे बोल्ट स्क्रू को खोलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तंग स्थान पर, तंग स्थान बोले तो जहाँ पर जटिल स्थान पर जहाँ पर हमारा स्क्रू ड्राइवर नहीं पहुँच पाए, उसे उस जगह पर हम क्या करते हैं, ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर का डिजाइन से बनाया जाता है। ये ऑफसेट स्क्रू ड्राइंग के माध्यम से आप देख सकते हैं, ये हमारा क्या है कि ऑफसेट स्क्रू है, तंग स्थान पर प्रयोग में लाया जाता है, क्योंकि ऐसे स्थान पर स्टैंडर्ड स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग करना संभव नहीं होता। जो हमारे आमतौर पर स्क्रू ड्राइवर प्रयोग में लाए जाते हैं, स्टैंडर्ड आकार के होते हैं, उनका जो है प्रयोग करना संभव नहीं होता। इसके सिरे पर ब्लेड परस्पर समकोण पे होते हैं। ये जो ब्लेड है हमारी, ये ब्लेड आप देख सकते हैं, ये ब्लेड हमारी क्या है, समकोण पर है। समकोण बोले तो 90 डिग्री पर है। इसकी ब्लेडें क्या हैं कि 90 डिग्री पर हैं। इसके सिरों को सिरे पर सिरों पर ब्लेड परस्पर समकोण पर होती है। जो इसके सिरे होती है क्या होती है कि हमारी ब्लेड जो है समकोण पर होती है। एक सिरे से स्क्रू का एक चौड़ा चक्कर घुमाया जाता है। एक चौड़ा चक्कर क्या होता है, घुमाया जाता है, और दूसरे सिरे से एक चौथाई चक्कर घुमाया जाता है। इसके एक सिरे से क्या किया जाता है कि हमारा जो है एक चौथाई चक्कर जो है चौ एक चौथाई चक्कर घुमाते हैं, और जो दूसरा सिरा होता है, ये एक सिरा हो गया, ये हमारा क्या हो गया, दूसरा सिरा हो, हो गया। दूसरे सिरे से क्या हम करते हैं, चौथाई चक्कर जो है मूव करते हैं, मूवमेंट करते हैं, घुमाते हैं।
अन्य स्क्रू ड्राइवर साधारणतया प्रयोग में लाए जाते हैं। जो अन्य स्क्रू ड्राइवर होते हैं यह क्या होता है कि साधारण प्रकार से प्रयोग में लाए जाते हैं, जैसे रॉबर्टसन स्क्रू ड्राइवर जिस पर स्क्वायर टिप या ब्लेड होता है, जिस पर क्या होता है कि हमारा स्क्वायर टिप या ब्लेड होता है। ये स्क्वायर टिप ब्लेड होते हैं। ये इस प्रकार से हमारे जो है अलग-अलग प्रकार के स्क्रू ड्राइवर्स होते हैं, अलग-अलग प्रकार के हमारे जो है स्क्रू होते हैं। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और फिलिप स्क्रू ड्राइवर में एक्स आकार का पॉइंट होता है। जो फिलिप स्क्रू ड्राइवर होता है हमारा, जो ये हमारा फिलिप स्क्रू ड्राइवर है, यह क्या होता है इसमें जो है एक्स आकार के तरह, ये जो है हमारी फिलिप स्क्रू ड्राइवर है, ये देख सकते हैं। यह क्या होता है कि हमारी एक्स आकार की तरह होती है। ये दोनों प्रकार के स्क्रू ड्राइवर विभिन्न साइजों में पाए जाते हैं। जो नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर होता है और जो एक्स फिलिप प्रकार का, जो फिलिप आकार का स्क्रू ड्राइवर होते हैं, ये हमारे क्या होते हैं कि विभिन्न साइजों के में जो है में पाए जाते हैं, जो कि अधिकतर रेंज में स्क्रू के साइजों के लिए उपयुक्त होता है। यह क्या होता है कि अधिक साइजों के लिए जो है स्क्रू ड्राइवर जो है ये क्या होते हैं कि विभिन्न साइजों के लिए उपयुक्त होता है। जब स्क्रू को कसना या कसने या ढीला करने के लिए प्रयोग किया जाता है तब स्क्रू ड्राइवर के ब्लेड को अक्ष और स्क्रू के अक्ष पर एक लाइन में होना चाहिए। जो हमारा स्क्रू, अगर स्क्रू को हमें क्या करना है, कसना है और या ढीला करना है, तो हमारा जो ब्लेड होता है, ये मान लीजिए हमारी क्या है, ब्लेड है, ये हमारी क्या है, ब्लेड है स्क्रू की, स्क्रू ड्राइवर की हमारी क्या है, ब्लेड है। इसकी जो अक्ष होती है इसमें एक्स एक बना रहता है अक्ष, इसका अक्ष और स्क्रू स्क्रू ड्राइवर का अक्ष ढीला या कस, कसने के लिए हम लोग जो है प्रयोग में लाते हैं। तब स्क्रू ड्राइवर के ब्लेड के का अक्ष और स्क्रू ड्राइवर के स्क्रू का अक्ष के लाइन में होना चाहिए। जो स्क्रू होता है, ये हमारा स्क्रू है, मान लीजिए स्क्रू के अक्ष में क्या होना चाहिए, इस लाइन पर जो है हमारा स्क्रू ड्राइवर की ब्लेड जो है होनी चाहिए। यदि इस सावधानी को ध्यान में नहीं रखा जाता, अगर इस सावधानी को हम क्या करते हैं कि ध्यान ध्यान में अगर नहीं रखेंगे तो स्क्रू ड्राइवर की टिप स्क्रू का हेड होल से थ्रेड्स खराब हो जाएंगे। जो स्क्रू के ड्राइवर होती हैं, स्क्रू ड्राइवर की टिप, ये जो हमारी स्क्रू ड्राइवर की टिप होती है, स्क्रू ड्राइवर का हेड, ये हमारा क्या है, हेड है। होल के थ्रेड्स, होल में थ्रेड्स खराब हो जाएंगे। जो होल्स होते हैं उसकी क्या होती है कि थ्रेड्स हमारे जो हैं खराब हो जाएंगे। ये हमारे जो है विभिन्न प्रकार, ये हमारा जो है स्क्रू ड्राइवर है और यह इसको विभिन्न प्रकार के हमारे ये स्क्रू ड्राइवर हैं और ये हमारे क्या हैं, विभिन्न प्रकार के जो हैं स्क्रू हैं। ये आप चित्र के माध्यम से आप सभी लोग देख सकते हैं।
ये इस प्रकार से जो है हमारी क्या होनी चाहिए, जो स्क्रू ड्राइवर की स्क्रू, ये हमारा स्क्रू है, स्क्रू क्या होना चाहिए, जो स्क्रू होता है, स्क्रू का जो मैं लाइन कटी होती है उसके अक्ष के क्या होना चाहिए कि लंबवत हमारा होना चाहिए। क्या करते हैं कि खोलते या ढीला, टाइट कसते या ढीला करते समय। आगे बात करते हैं, यदि स्लॉट और या स्क्रू ड्राइवर की टिप को खराब होने से बचाना हो तो ये जो स्लॉट होती है, जो स्क्रू में, ये हमारे स्क्रू में जो स्लॉट कटी है और जो स्क्रू ड्राइवर की टिप को, ये जो हमारी स्क्रू ड्राइवर की टिप होती है, इसको खराब होने से बचाने के लिए बचाना हो तो अति महत्वपूर्ण होता है। इसका क्या होना, जो खराब होने से इसे बना बचाने के लिए हमारी क्या होती है कि बहुत ही आवश्यक होती है कि टिप का आकार सही हो और स्लॉट का साइज से मैच करना चाहिए। जो स्लॉट होता है, बोल्ट का जो स्लॉट होता है, इससे जो है स्क्रू ड्राइवर की ब्लेड की टिप जो होती है वो क्या करती रहनी चाहिए, हमारी मैच करती रहनी चाहिए। आगे बात करते हैं स्क्रू ड्राइवर को की देख रेख और मेंटेनेंस। हमें जो है स्क्रू ड्राइवर की देख रेख और मेंटेनेंस का हमें किस प्रकार से ध्यान रखना है। अगर आपको वो वाली हेडिंग जो है समझ में आई होगी तो कमेंट करके जो थम्सअप करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब हम लोग देखेंगे कि हमें जो है स्क्रू ड्राइवर की देखभाल और उसकी मेंटेनेंस का किस प्रकार से ख्याल रखना है। पॉइंट में बात करेंगे, हमारा जो है फर्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं तो स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग ड्रिल, चीजल या पिंच बार की सतह पर न करें। अगर हमें जो स्क्रू ड्राइवर जो होता है उसका हमें किस किस स्थान पर प्रयोग नहीं करना चाहिए, ड्रिल के, चीजल, इन सबों के जगह पर प्रयोग, जैसे ड्रिलिंग के लिए जो ड्रिल की करते हैं उसकी जगह पर हमें नहीं करना चाहिए। चीजल, चीजल बोले तो किसी मेटल को काटने के लिए या पिंच बार की तरह नहीं करें। इस इस तरीके से हमें क्या करना चाहिए, इस इस प्रकार से अगर हम स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग करेंगे इन चीज़ों पर, ड्रिल, चीजल या चिपिंग बार पर, इस प्रकार के हम ड्रिलिंग पर जो करेंगे तो हमारा क्या होगा, स्क्रू ड्राइवर जो है ख़राब हो जाएगी, इसकी मेंटेनेंस जो है ख़राब हो जाएगी। नेक्स्ट है, स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग सोल्डरिंग कॉपर के स्थान पर न करें। अगर हमें सोल्डरिंग करना हो, किसी पार्ट को जोड़ना है, उसके स्थान पर हमें जो है स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग नहीं करना चाहिए, तब भी क्या होगा कि हमारा स्क्रू ड्राइवर जो है ख़राब हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग केवल उन साइजों के लिए करें जिनके लिए वह बना है। स्क्रू ड्राइवर का हमें प्रयोग कहाँ पर करना है, स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग हमें उस स्थान पर करना है कि जिसके लिए यह क्या होना बनाया गया है हमारा स्क्रू ड्राइवर। स्क्रू ड्राइवर हमारे किस लिए बनाया गया है, किसी भी स्क्रू को खोलने या टाइट करने के लिए बनाया है, उसी स्थान पर हमें जो है प्रयोग करना चाहिए। नेक्स्ट है, टूटे हुए टिप, चिप, टूटे हुए चिप हुए या गोल हुए टिप वाले स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग नहीं करना है। जो हमारे स्क्रू ड्राइवर की टिप होती है, टिप जो है होती है, यह हमारी क्या होनी चाहिए, टूटी नहीं होनी चाहिए और ये हमारी क्या होनी चाहिए कि गोल नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार से के जो है हम स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, स्क्रू ड्राइवरों को पॉकेट में न रखें। स्क्रू ड्राइवर को क्या करना चाहिए कि हमें जो है अपने पॉकेट में, अपने जेब में हमें जो है स्क्रू ड्राइवर को नहीं रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं, स्क्रू ड्राइवर को ऐसी पोजीशन पर रख कर कार्य न करें जिससे उसके स्लिप होने पर चोट लग सकती है। हमें जो है स्क्रू ड्राइवर को ऐसे स्थान पर, किसी भी ऐसे स्थान पर नहीं रखना है। अगर कि हमारा स्क्रू ड्राइवर गिरे तो हमें क्या हो सकती है, चोट लग सकती है या दूसरे को चोट लग सकती है। इससे जो है हमारा जो है स्क्रू ड्राइवर खुद के लिए नुकसानदेह होगा और जो है स्क्रू भी, स्क्रू ड्राइवर भी खराब हो जाएगी। ये टॉपिक्स जो है हमारा छोटा टॉपिक्स था स्क्रू ड्राइवर, ये टॉपिक्स जो है हमारा यहीं तक टॉपिक था। अगले बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा उसको आपको अगले वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।